Hello students, I hope you all are well and good. So हमने पिछली क्लास में स्टार्ट किया था वर्ब टॉपिक को, आज भी हम वर्ब को ही कंटिन्यू करेंगे। और आपको याद होगा, अगर आपने अच्छे से देखा होगा वीडियो को, तो हमने कुछ बेसिक बातें वर्ब के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। क्या कॉन्सेप्ट था, वर्ब किसे कहते हैं, इसके अलावा वर्ब का क्लासिफिकेशन, जो नॉर्मल क्लासिफिकेशन है जिसे हम रेगुलर इरेगुलर वर्ब में क्लासीफाई करते हैं, हमने उसे समझा था। इसके अलावा बहुत सारे हमने टाइप पढ़े थे वर्ब के, जिसमें आप देखेंगे इतने सारे हमारे पास टाइप थे, जिनमें से बेस्ड ऑन एक्शन ये वाला वर्ब हम पहले कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है, पिछली क्लास में ये कंप्लीट हो चुका है, जहाँ पे हमने एक्शन वर्ब और स्टेटिव वर्ब को पढ़ा था। सबसे पहले हमने इसी टॉपिक को कंप्लीट किया है, क्योंकि बाकी सभी टॉपिक में आप देखेंगे इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी। तो I hope कि यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। अगर कोई डाउट है तो आप वीडियो को जाके एक बार दोबारा चेक इन करें, और अगर फिर भी कुछ प्रॉब्लम लगती है तो आप मैसेज कर देंगे तो मैं दोबारा इसे और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी। तो शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे हेल्पिंग वर्ब से, और हेल्पिंग वर्ब में भी हमने देखा दो तरीके का क्लासिफिकेशन है। First one is a primary verb and the second one is a modals. तो देखेंगे प्राइमरी वर्ब के अंदर भी आप देखेंगे वर्ब को हमने मोटा मोटा तीन कैटेगरी में डाल रखा है, एक तो बी, फिर सेकंड है have and third one is do. यहाँ पर भी बी के अपने खुद के भी बहुत सारे हमने देखा है कि फॉर्म्स हैं, ऐसी हैव के भी अपने फॉर्म्स हैं और डू के भी अपने फॉर्म्स हैं। तो शुरू करते हैं, पहले इनको इनके अलग अलग फॉर्म्स को समझेंगे, फिर शुरू करेंगे। जैसे हमने अभी देखा कि हमने जो प्राइमरी वर्ब का क्लासिफिकेशन है बी, हैव और डू, तीन तरीके से क्लासीफाई करके रखा हुआ है। और इन तीनों में आप इसका क्लासिफिकेशन देखेंगे तो जब हम बात करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की, तो ये तीनों ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, लेकिन आप देखेंगे इनकी खुद की भी अलग अलग फॉर्म्स होती है। जैसे बात करें बी की, बी या फिर इसे आप इज़ या आर के बोल सकते हैं, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की तरह ही कंसीडर की जाती है। लेकिन आप देखेंगे इसकी सेकंड फॉर्म की अगर हम बात करें तो वो क्या हो जाता है, वाज वर। थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, बीन। फोर्थ फॉर्म बीइंग, ये बीन था और ये बीइंग है। और वर्ब की फिफ्थ फॉर्म क्या हो जाती है, इज। ठीक है, तो आप जानते हैं बीन हम ज़्यादातर परफेक्ट टेंस की कैटेगरी में यूज़ करते हैं। और बात करें फोर्थ फॉर्म की तो ये आप देखेंगे बीइंग, ये कहाँ पे यूज़ किया जाता है, ज़्यादातर आप देखेंगे पैसिव वॉइस में इसका यूज़ किया जाता है। नॉर्मल सेंस में भी किया जाता है, पर ज़्यादातर नॉर्मली जो आपने इसका यूज़ देखा है ना, वो जब हम बात करते हैं एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस की, तो वहाँ पे आप देखेंगे जब हम पैसिव फॉर्म में लिखते हैं ना वर्ब को, तो वहाँ पे आपने अक्सर बीइंग को यूज़ होता हुआ देखा है। वर्ब की फिफ्थ फॉर्म की बात करें इज़, ये आपने देखा है सिंगुलर के साथ हम इसे यूज़ करते हैं। सेकंड हमने जो पढ़ा था वो क्या था, हैव। ये हमारे पास हैव है और आप देखेंगे हैव की भी अलग अलग फॉर्म है। सेकंड फॉर्म क्या होती है, हैड। थर्ड फॉर्म भी इसकी हैड होती है। ठीक है, फोर्थ फॉर्म इसकी हैविंग होती है और फिफ्थ फॉर्म इसकी हैज़ होती है। बाकी अभी इनकी डिटेल में कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं उसे भी हम अच्छे से समझेंगे। थर्ड जो हमने कैटेगरी पढ़ी है वो क्या थी, डू की। डू की कैटेगरी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ये, आप देखेंगे सेकंड फॉर्म क्या होती है, डिड. और आपने देखा है सिंपल पास्ट में हम डिड को यूज़ करते हैं जब हमें नेगेटिव या इंटेरोगेटिव बनाना होता है सेंटेंस को। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म डन है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म डूइंग है, वर्ब की फिफ्थ फॉर्म डज है। ठीक है, I hope कि ये आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुआ कि अलग-अलग फॉर्म्स किस तरीके से हैं बी की, हैव की, डू की। ठीक है, इसके अलावा प्राइमरी वर्ब के बारे में हमने कुछ और बातें भी समझी थी। क्या चीज़, सबसे पहली चीज़ हमने देखा था कि प्राइमरी वर्ब जो है, वैसे तो है ये हेल्पिंग वर्ब, लेकिन आप देखेंगे हेल्पिंग वर्ब के साथ साथ कई बार ये मेन वर्ब का भी काम कर देते हैं। तो ये मेन वर्ब का भी काम कर सकते हैं और हेल्पिंग वर्ब का भी काम करते हैं। ठीक है, ये डिपेंड करेगा सेंटेंस पे। जहाँ पर आप देखेंगे अगर मेन वर्ब है तो उस सेंटेंस में ये सिर्फ सपोर्ट देने का काम करता है, तो उस केस में हम उसको हेल्पिंग वर्ब कंसीडर करते हैं। जहाँ पर मेन वर्ब नहीं होता लेकिन ये हेल्पिंग वर्ब आपको दिखेगा तो आप देखेंगे कि यही क्या कर रहे होंगे, मेन वर्ब का काम कर रहे होंगे। I hope कि ये क्लियर होगा। कुछ एग्जाम्पल के थ्रू इन्हें समझते हैं। जैसे यहाँ पर बात करें बी की, तो हमने देखा बी की अलग अलग फॉर्म्स है। पहली चीज़ मैंने आपको बताई कि ये helping verb and main verb दोनों को ही काम कर सकता है, दोनों का ही यहाँ पर क्या दोनों तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। कई जगह पे आप देखेंगे सिर्फ हेल्पिंग वर्ब की तरह यूज़ होगा, कई जगह पे आप देखेंगे ये मेन वर्ब की तरह यूज़ होगा। सेकंड थिंग, आप देखेंगे बी की, या हम बोल सकते हैं कि प्राइमरी जो वर्ब थे ना, वो दोनों ही चीज़ें बताने का काम करते हैं। दोनों चीज़ों से सेंस है, स्टेटिव वर्ब और एक्शन वर्ब। आपको अगर स्टेटिव वर्ब दिखाना है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और एक्शन वर्ब शो करना हो तो भी आप इसे क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट यूजेज हैं, ध्यान रखना है कि जो हमने प्राइमरी वर्ब पढ़े वो सब सारे ही प्राइमरी वर्ब मेन वर्ब का भी काम कर सकते हैं और हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर सकते हैं। इसी तरह स्टेटिव वर्ब का भी काम कर सकते हैं और एक्शन वर्ब का भी काम कर सकते हैं। अब कुछ बातें हमें यहाँ गिवन है, अब हम समझते हैं जो एग्जाम्पल यहाँ पर गिवन है। आप देखेंगे फर्स्ट एग्जाम्पल हमें गिवन है शी इज़ अ डॉक्टर. अब यहाँ पर आप देखेंगे इज़ यूज़ किया गया है, और जैसे मैंने बताया अगर जब भी ये जो हमारे पास प्राइमरी वर्ब थे, ये जितने हमारे पास प्राइमरी वर्ब है, जब ये हेल्पिंग वर्ब का काम करेंगे तो अपने साथ कोई ना कोई वर्ब की फॉर्म लेंगे। अब उस फॉर्म में कुछ भी हो सकता है, वर्ब की first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म, कुछ भी लेंगे। ठीक है, तो हेल्पिंग वर्ब की तरह जब काम करेंगे तो ये अपने साथ क्या लेंगे, कोई ना कोई मेन वर्ब ज़रूर लेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे इज़ यूज़ किया गया है, पर इसके बाद आप देखेंगे आर डॉक्टर आ गया। आर डॉक्टर क्या हो जाएगा, हम जानते हैं कि ये एक नाउन का काम करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये मेन वर्ब का काम कर रहा है, यहाँ बताया जा रहा है, सिर्फ स्टेट बताने की कोशिश की जा रही है कि वो क्या है, एक डॉक्टर है। और यहाँ पे ये जो इज़ है ना, आप देखेंगे ये लिंकिंग वर्ब का काम कर रही है, यानी कि जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बारे में ही बताया गया है कि क्या है, एक डॉक्टर है। और इसी चीज़ को हम क्या कर रहे हैं, इज़ के थ्रू दोनों चीज़ों को, सब्जेक्ट को और साथ में इसका जो ये है डॉक्टर जिसके बारे में बताया गया है, इन्हीं दोनों को हम क्या करते हैं, लिंक करने का काम कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ पे एक लिंकिंग वर्ब की तरह भी क्या काम करता है, काम कर रहा है, ठीक है। आई होप ये क्लियर हुआ होगा। सेकंड वाले में आप देखेंगे शी इज़ ट्रीटिंग पेशेंट। अब यहाँ पर आप देखेंगे ट्रीटिंग ये क्या है, एक मेन वर्ब का काम कर रहा है और इसके साथ इज भी आया, दैट मीन्स ये क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब का काम करेगा। और ट्रीटिंग वर्ब की कौन सी फोर्थ है, कौन सी फॉर्म है, तो वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, ये भी आपको अच्छे से पता है, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हो यहाँ पे कि फर्स्ट वाले में आप देखेंगे ये मेन वर्ब का काम भी कर रहा है और आप इसे बोल भी सकते हैं कि ये लिंकिंग वर्ब भी है। सेकंड वाले केस में आप देखेंगे हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, इसके साथ इसका मेन वर्ब आया हुआ है ट्रीटिंग वर्ब की फोर्थ फॉर्म। नेक्स्ट तो स्टूडेंट जैसे कि थर्ड वाले एग्जाम्पल में आपको गिवन है she has been faithful to his colleagues. अब यहाँ पर आप देखेंगे ये जो हमें गिवन है फेथफुल, आप जानते हैं कि ये क्या है, एडजेक्टिव है यहाँ पर। अब देखना है, जैसे अभी मैंने बताया हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद कोई ना कोई मेन वर्ब आएगी, जिसमें हम बात करते हैं वर्ब के first second third fourth fifth कोई भी फॉर्म हो सकती है। जबकि यहाँ पर आप देखेंगे क्या गिवन है, एडजेक्टिव, और हैज़ बीन हैव बीन वैसे तो क्या होता है ऑक्सिलरी वर्ब होते हैं, दोनों ही हेल्पिंग वर्ब का काम करते हैं। पर अगर हम बात करें इस वाले सेंटेंस में ना, तो आप देखेंगे हैज़ तो यहाँ पर ऑक्सिलरी वर्ब का काम कर रहा है, लेकिन ये जो बीन है ना ये यहाँ पर क्या कर रहा है, मेन वर्ब का काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखेंगे हैज़ हैव, हैज़ हैव के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं, और आप देखेंगे बीन जो है ये भी क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म ही है, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ पर देखोगे आप तो ये हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब के बाद तुरंत मेन वर्ब आनी चाहिए थी, यस इन दोनों बातों को सेटिस्फाई किया जा रहा है। और अगर आप दोनों को ही हेल्पिंग वर्ब की तरह कंसीडर करेंगे ना, तो उसके बाद फिर आप देखेंगे एडजेक्टिव आ गया, कोई मेन वर्ब हमारे पास है ही नहीं। तो इस केस में, इस वाले एग्जाम्पल में आप देखेंगे जो हैज़ है वो ऑक्सिलरी वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, लेकिन जो बीन है यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रहा है, और फेथफुल यहाँ पर क्या है, एक एडजेक्टिव है। जबकि फोर्थ वाले सेंटेंस में आप देखेंगे ना, she has been doing his work, आप देखेंगे यहाँ पर भी हैज़ बीन है, लेकिन इसके बाद क्या है, डूइंग, और डूइंग हमारा क्या है, मेन वर्ब है, और ये कौन सी फॉर्म है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म है। तो यस यहाँ पर एक मेन वर्ब है, दैट मीन्स इससे पहले हैज़ बीन ये जो दोनों ही आया ना, ये दोनों के दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहे हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसके पास मेन वर्ब है या फिर आ, कोई एडजेक्टिव है या एडवर्ब है, क्या चीज़ है, उसके अकॉर्डिंग आपको देखना पड़ेगा कि ये किसी सेंटेंस में सेम जो चीज़ें होंगी, सेम जो प्राइमरी वर्ब होंगे वो हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर सकते हैं। कई जगह पे आप देखेंगे कि ये क्या करते हैं, मेन वर्ब का भी काम कर देते हैं। आई होप चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो बी के बारे में पहली चीज़ हमने जो समझी वो क्या था कि हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम कर सकता है और मेन वर्ब की तरह भी क्या करता है, काम करता है, और इसके एग्जाम्पल आप यहाँ देख चुके हैं। सेकेंड थिंग हमने बात की थी, कई सेंटेंस में आप देखेंगे ये स्टेट बताने के लिए, पोजीशन बताने के लिए भी यूज़ किया जाएगा, और कई जगह पर आप देखेंगे कि एक्शन वर्ब को यानी कि एक्शंस को रिप्रेजेंट करने के लिए भी यूज़ किया जाएगा। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए मैंने आपको पहला सेंटेंस दिया, He is honest. एक सेंटेंस और जैसे कि शी इज़ वर्किंग। अब आप देखेंगे दोनों ही सेंटेंस में इज़ यूज़ किया गया है, यहाँ पर भी इज़ है, यहाँ पर भी इज़ है, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक एडजेक्टिव है और यहाँ पर क्या है, एक मेन वर्ब है, ठीक है। और ये कौन सी फॉर्म है, I N G है, तो वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, ठीक है। डिफरेंस क्या है, यहाँ पर आप देखेंगे ये जो इज़ है ना, ये यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रहा है, ठीक है, और मेन वर्ब के बाद एडजेक्टिव आ गया। इस वाले केस में ये सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है, क्यों? क्योंकि इसके बाद इसका मेन वर्ब है, ठीक है। I hope ये बात क्लियर होगी। और आप देखेंगे फर्स्ट वाले सेंटेंस में क्या कोई एक्शन परफॉर्म हो रहा है, नहीं, ही इज़ ऑनेस्ट, ये सिर्फ एक स्टेट बताने की कोशिश की जा रही है ही के बारे में, तो ही का स्टेट बताया जा रहा है, that means ये सिर्फ, तो फर्स्ट वाले में जैसे आपने देखा ही इज़ ऑनेस्ट, यहाँ पर क्या है, कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा है, कुछ नहीं, यहाँ पर सिर्फ क्या है, स्टेट बताने की कोशिश की जा रही है ही के बारे में, ही की पोजीशन बताई जा रही है, या हम बोल सकते हैं ही की स्टेट बताई जा रही है कि वो कैसा है, ऑनेस्ट है, उसका नेचर बताया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये क्या है, स्टेटिव वर्ब का काम कर रहा है, क्योंकि कोई एक्शन यहाँ पे परफॉर्म नहीं हो रहा है, सिर्फ स्टेट बताने का काम हो रहा है। जबकि सेकंड वाले में आप देखेंगे शी इज़ वर्किंग, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब की तरह यूज़ हो रहा है, और वर्किंग, वर्किंग का मतलब क्या है, कोई ना कोई काम तो वो कर ही रही होगी, तो यहाँ पे क्या है, कोई ना कोई एक्शन परफॉर्म हो रहा है। तो ये किस चीज़ को शो कर रहा है, एक्शन वर्ब को शो कर रहा है। I hope कि दोनों बातें क्लियर हुई होंगी कि कब ये स्टेट वर्ब का काम करेगा, कभी ये क्या करेगा, एक्शन वर्ब का काम करेगा। कभी जो बी की फॉर्म्स होगी, बी होगा, वो हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम कर सकता है और मेन वर्ब की तरह भी काम कर सकता है। तो I hope कि चीज़ें अच्छे से क्लैरिफाई होंगी, ये सारी बातें आपको समझ में आई होगी। तो अभी हमने बात करी है बी की, आप देखेंगे बी के साथ ही इज़ आर एम होता है और इसके साथ एक और एम भी यहाँ पर यूज़ किया जाता है, इज़ आर एम। तो पहले हम इनका भी यूज़ समझेंगे कि कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया इज़ आर एम के बारे में, तो आप देखेंगे बेसिक बातें ही, हालांकि ये बातें सबको ही पता होती हैं और I hope कि आपने भी अगर टेंस को पढ़ा होगा ना तो आपको भी पता होगा। बात करें इज़ की, आर की और एम की, तो इसको कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है। सबसे बेसिक चीज़ जो इसके बारे में आप सब जानते होंगे, तो ये हम यूज़ करते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। सेकेंड थिंग क्या है कि इज़ आर एम जब भी आता है अपने साथ वर्ब की फोर्थ फॉर्म लेता है। तो ये बहुत ही बेसिक बातें थी, जिन्होंने भी थोड़ा भी टेंस को पढ़ा होगा ना उनको ये बातें अच्छे से पता होंगी कि कॉन्टिन्यूअस टेंस में, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हम क्या करते हैं, इज़ आर एम को यूज़ करते हैं। और जब भी इज़ आर एम आता है तो अपने साथ कौन सी फॉर्म लेता है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म लेता है, ठीक है। ये तो था बेसिक चीज़ जो आपको पहले से भी पता होंगी, लेकिन अब हम बात करने वाले हैं कि और कहाँ कहाँ पे इज़ आर एम का यूज़ किया जाता है। और देखेंगे आप यहाँ पर आपको क्या है, टेंस की भी रिवीजन हो जाएगी, क्योंकि अगर आपने टेंस को भी अच्छे से पढ़ा होगा तो वहाँ पर भी इसके यूज़ समझाए गए थे। तो बात करते हैं उसके बारे में, इसी बहाने आपका टेंस भी रिवाइज हो जाएगा और फिर से कॉन्सेप्ट क्या हो जाएंगे, रिवीजन में आ जाएंगे। तो सबसे पहले बात करें, ये आप समझ चुके हैं कि हम कैसे यूज़ करते हैं। Is R am present continuous tense में यूज़ किया जाता है। वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, ये अपने साथ लेना पसंद करता है। अब बात करते हैं, ये आप देखेंगे आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो यहाँ पर लिखे गए हैं। इनका एग्जाम्पल भी मैं समझाऊंगी, पर पहले इसको समझते हैं। सबसे पहले चीज़ कि इज़ आर एम को यूज़ किया जाता है एक ऐसे एक्शन को दिखाने के लिए जो ऑन गोइंग है, ऐसा एक्शन जो अभी कंटिन्यू है, जो हो रहा है, ठीक है। ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, इज़ आर एम को यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट चीज़ यही लिखा है, ऑन गोइंग एक्शन को शो करने के लिए हम क्या करते हैं, इज़ आर एम को यूज़ करते हैं। सेकेंड चीज़ आप देखेंगे, ऐसे एक्शन जिसके बारे में मुझे पता है जो नियर फ्यूचर में होना ही है, मतलब होने के चांसेस ज़्यादा है, उसके ना होने के चांसेस बहुत कम है, ऐसे एक्शन को भी हम क्या करते हैं, is R M helping verb के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि जैसे यहाँ पर आपको गिवन है event that will take place in near future. हमें पता है कि नियर फ्यूचर में कुछ होना ही है या कोई एक्शन परफॉर्म होगा, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसको भी हम इज़ आर एम में यूज़ कर सकते हैं। हम जानते हैं कोई चीज़ जब फ्यूचर में जाती है तो वैसे हम विल और शैल का यूज़ करते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन आप उसको इज़ आर एम के फॉर्म में भी लिख देंगे तो कोई गड़बड़ वहाँ पर नहीं होगी। थर्ड चीज़ और इम्पॉर्टेंट, कहाँ पे यूज़ किया जाता है इज़ आर एम, आप देखेंगे वैसे तो हमने कहा ऐसे एक्शन को दिखाने के लिए रिप्रेजेंट किया जाता है जो ऑन गोइंग है, ऐसा एक्शन जो कंटिन्यू है, लेकिन कुछ एक्श-, कुछ एक्शन ऐसे भी हैं जो कंटिन्यूस बेसिस पे हो रहे होते हैं लेकिन हमें दिख नहीं रहे होते। जैसे कि मैंने बोला, आ, वर्ल्ड की पॉपुलेशन क्या है, डे बाय डे इंक्रीज होती जा रही है। हम सब जानते हैं कि ये बात रियलिटी है कि वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो बढ़ती जा रही है डेली बेसिस पे, लेकिन क्या हम में से कोई भी उस चीज़ को बढ़ता हुआ देख पा रहा है? नहीं। तो ऐसे एक्शन जो हो रहे हैं लेकिन हम उन्हें देख नहीं पा रहे, तो उनको भी हम क्या कर सकते हैं, इज़ आर एम के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो थर्ड चीज़ आपको यही बता रहा है, एक्शन और the event going on at the time of speaking but can not, can not see them. ऐसे एक्शन जो हो रहे हैं जब हम बात कर रहे हैं वो एक्शन तब भी परफॉर्म हो रहे हैं लेकिन हम उन्हें देख नहीं पा रहे, तो ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए भी हम क्या करते हैं, इज़ आर एम का यूज़ करते हैं। तो आई होप ये आपको अच्छे से क्लैरिफाई होगा। यहाँ पर आप देखेंगे इज़ आर एम के जितने यूज़ है ना वो सब कुछ आपको यहाँ पे इकट्ठा प्रोवाइड करवा दिया गया है। टेंस में किस तरीके से, नॉर्मल फॉर्म में किस तरीके से यूज़ किया जाता है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से किस तरीके से इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या बातें पूछी जाती है, आई होप कि वो भी आपको यहाँ पे अच्छे से क्लियर हुआ होगा। बात करते हैं हम यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सबसे पहला वाला सेंटेंस आपको गिवन है, I am studying English now. यहाँ पर आप देखेंगे एम यूज़ किया गया है किस तरीके से, और यहाँ पर क्या है स्टडिंग। आप देखेंगे ये किस चीज़ को दिखा रहा है, ये मेन वर्ब को दिखा रहा है। एक सेकेंड, वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है, मेन वर्ब है ये हमारे पास, और एम यहाँ पर आया तो ये किस चीज़ का काम कर रहा है, ऑक्सिलरी वर्ब का, जिसको हम बोल सकते हैं हेल्पिंग वर्ब का। और यहाँ पे I am studying English now, तो ये क्या कर रहा है, ऑन गोइंग एक्शन को दिखाने का काम कर रहा है। जबकि सेकंड वाले में आप देखेंगे population is increasing day by day, जैसे कि मैंने अभी बताया ऐसे एक्शन जो परफॉर्म हो रहे हैं लेकिन हम उन्हें देख नहीं पा रहे, ऐसे एक्शन को भी हम क्या करते हैं <coughs> सॉरी, ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए भी हम क्या कर सकते हैं, इज आर एम का यूज़ करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे population is increasing day by day, जो पॉपुलेशन है वो डे बाय डे क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है, लेकिन हम उन्हें देख नहीं पा रहे कि इंक्रीज करता हुआ क्या आप में से कोई उसे देख पा रहा है, नहीं। तो ऐसे एक्शन को भी हम क्या कर सकते हैं, इज आर एम की हेल्प से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये आप देखेंगे ये जो हमने थर्ड वाली चीज़ पढ़ी यहाँ पर, इसी चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है ये वाला एग्जाम्पल, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास I am going to cinema tomorrow. तो यहाँ पर ये जो वर्ड हमें गिवन है सिनेमा टुमारो, अब यहाँ पर आप देखिए एम यहाँ पर भी यूज़ किया गया है, गोइंग है, ये आप देखेंगे एक एक्शन वर्ब को परफॉर्म करने का काम हो रहा है। और कौन सी फॉर्म है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म ही है, इसके साथ यूज़ किया गया है एम, और हम जानते हैं एम क्या है, एक ऑक्सिलरी वर्ब है, और मैंने बताया था इज आर एम के साथ वर्ब की फोर्थ फॉर्म यूज़ की जाती है, तो यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। अब बात करते हैं इसको सेंस वाइज। अब इसमें सेंस क्या मिल रहा है, I am going to cinema tomorrow, तो ये बताया जा रहा है कि कल मैं क्या है सिनेमा जाऊंगी, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या पता चल रहा है, ऐसा एक्शन जो नियर फ्यूचर में होगा, ठीक है। ऐसा फिक्स नहीं है कि ये होगा ही होगा, हो सकता है कैंसिल भी हो जाए, लेकिन इसके होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है इसके ना होने की प्रोबेबिलिटी से। दैट्स वाई इनको हम क्या करते हैं, इस तरीके से यूज़ करते हैं। जैसे इसी में बोल सकते हैं कि कल प्रधानमंत्री फलानी जगह पर क्या देंगे, स्पीच देंगे, तो ये भी क्या है, फिक्स है। जैसे हमने बोला कि मान लीजिए कि ब्रिटिश का आ, मान लीजिए कि जो प्राइम मिनिस्टर है वो क्या यूएसए का दौरा करेंगे नेक्स्ट वीक, तो ये भी चीज़ क्या है, फिक्स्ड है, होने के चांसेस ज़्यादा है, ना होने के चांसेस भी हैं कि चीज़ें हो सकता है कैंसिल हो जाए, पर ना होने के चांसेस कम है और होने के चांसेस ज़्यादा है, तो उस चीज़ को भी आप क्या कर सकते हैं, ऐसे इज आर एम के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आई होप कि चीज़ें आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई होंगी। हमने पहले बी की बात करी, हमने फिर इज आर एम की बात की, अब जो इसके बाकी फॉर्म है ना हम उनके बारे में भी बात करेंगे। तो बाकी फॉर्म में और क्या-क्या चीज़ें हैं तो आप देखेंगे हम इन तीनों की ही बात कर चुके हैं। अब बात करते हैं वाज वर की कि इसको कहाँ यूज़ किया जाता है, फिर उसके बाद समझेंगे बीन को, बीइंग को और इज़ को। तो बात करते हैं वाज और वर की। जब हम बात करते हैं वॉज की और वर की तो इसके यूजेस को देखते हैं। वाज और वर कहाँ पे यूज़ किया जाता है, तो आप जानते हैं कि ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस में यूज़ किया जाता है।
और क्योंकि कॉन्टिन्यूस में यूज़ किया जा रहा है तो कैसे एक्शन को दिखाएगा, जो ऑन गोइंग एक्शन थे किस कहाँ पर, पास्ट में, ऐसे एक्शन जो ऑन गोइंग थे पास्ट में, ऐसे एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम पास्ट वाज और वर का यूज़ करते हैं, ठीक है। और जिस तरीके से हमने देखा इज आर एम अपने साथ वर्ब की फोर्थ फॉर्म लेता है, उसी तरीके से वाज वर भी अपने साथ क्या लेगा, वर्ब की फोर्थ फॉर्म ही लेगा। आई होप कि ये बात क्लियर होगी, जैसे एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा। I am waiting for you, तो यहाँ पर क्या है कि मैं आपका क्या कर रहा था, वेट कर रहा था, यही चीज़ बताने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर भी आप देखेंगे आई सॉरी यहाँ पे एम नहीं आएगा, वाज आएगा। I was waiting for you, एक सेकेंड, वाज भी नहीं आएगा, वर आएगा, आई के साथ वर यूज़ होता है, तो यहाँ पर क्या आएगा, were. I were waiting for you, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो वर यूज़ किया गया है ये क्या है, एक पास्ट में ऑनगोइंग एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज़ किया जा रहा है। और ये क्या है, एक ऑक्सिलरी वर्ब है, इसको क्या चाहिए, मेन वर्ब, और कैसी मेन वर्ब चाहिए, वर्ब की फोर्थ फॉर्म, तो यस ये हमारे पास वर्ब की फोर्थ फॉर्म है। तो आई होप कि ये भी क्लेरिफाई होगा। अब इसका एक और इम्पॉर्टेंट यूज़ है, ये इसकी पहली चीज़ जो आपने समझी। सेकंड चीज़ आप देखेंगे जब हम किसी इमेजिनरी सेंटेंस को लिखते हैं ना, या किसी इमेजिनरी सेंटेंस को शो करना चाहते हैं, तो उस केस में भी हम क्या करते हैं, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का यूज़ करते हैं। लेकिन पास्ट कॉन्टिन्यूस में सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब को यूज़ करते हैं। यहाँ पर आपने दो हेल्पिंग वर्ब पढ़ा, वाज और वर के बारे में, जबकि जब हम बात करते हैं इमेजिनरी सेंटेंसेस की ना, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही एक्शन, एक ही वर्ब यूज़ किया जाता है, दैट इज़ वर। वर के अलावा कोई और हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं करते हैं जब हमें इमेजिनरी सेंटेंसेस को दिखाना होता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे I wish I were a bird, तो यहाँ पर क्या है, विश किया जा रहा है, या हम देख सकते हैं कि ये क्या एक इमेजिनरी कंडीशन है, रियलिटी में ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, बस एक उम्मीद है या हम बोल सकते हैं एक इमेजिनेशन में इंसान जी रहा है। तो उस चीज़ को यहाँ पर रिप्रेजेंट करने के लिए आप देखेंगे हमने क्या यूज़ किया है, वर यूज़ किया है। तो वर क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है, किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि जब हमें क्या है किसी चीज़ को हम बैठ के इमेजिन कर रहे हैं जो उस टाइम में तो पॉसिबल नहीं है होना, ठीक है। सेकंड है ही प्रिटेंडेड एज इफ ही, ये कुछ एक सेकंड, यहाँ पर होगा वर स्लीपिंग। अब यहाँ पर आप देखेंगे he pretended as if he were sleeping, ये क्या रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है, सामने वाले को ये शो कर रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ, सो रहा हूँ, पर हकीकत में सो नहीं रहा है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे सिर्फ इमेजिनरी चीज़ को क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, लोगों को इमेजिन करवाया जा रहा है कि वो क्या है, सो रहा है, लेकिन रियलिटी में वो सो नहीं रहा है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे वर को यूज़ किया जाता है। तो वाज वर के हमने दो यूज़ के बारे में पढ़ा। पहली चीज़ पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में यूज़ किया जाता है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म लेता है। सेकेंड थिंग, जब हम बात करते हैं इमेजिनरी सेंटेंस को लिखने की, तो हम वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब वर को यूज़ करते हैं, उसके अलावा कोई और हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं की जाती। तो आई होप कि ये भी आपको अच्छे से क्लेरिफाई हुआ।
तो हमने बी के बारे में जो पढ़ना था डिटेल में, हमने बी का यूज़ भी समझ लिया, हमने इज़ आर एम का यूज़ भी समझा एंड वाज वर का यूज़ भी समझा। अब बात करते हैं कि बी बी के बारे में वैसे आप जान ही चुके हैं, पर फिर भी एक बार रिपीट करते हैं। बीन और बीइंग, अब इनके यूज़ को हम समझेंगे। बीइंग और बीइंग को कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, इसके यूज़ को समझते हैं, और ये एग्ज़ाम के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बात करते हैं कहाँ कहाँ पर हम बी को यूज़ करते हैं, कब हम बीइंग को यूज़ करते हैं और कब हम बीन को यूज़ करते हैं। आप देखेंगे, बात करें अगर हम बी की, तो बी के बारे में अभी हमने देखा कि बी क्या चीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो आप देखेंगे बी क्या है, एक इर्रेगुलर वर्ब है। क्यों मैंने ऐसा बोला इर्रेगुलर वर्ब? हमने देखा था फर्स्ट लेक्चर में ही हमने इस चीज़ को समझा था कि रेगुलर वर्ब और इर्रेगुलर वर्ब क्या होता है। रेगुलर वर्ब ऐसे वर्ब को बोलते हैं जिसकी सेकंड या थर्ड फॉर्म बनाने के लिए हमें सिर्फ डी या फिर ई डी ही लगाना होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। लेकिन इर्रेगुलर वर्ब ऐसी वर्ब थी जिनमें आप देखेंगे जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड और थर्ड फॉर्म कम्प्लीटली चेंज हो जाती है मेन वर्ब से, ठीक है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे बी, बीइंग और बीन, इसकी क्या है, अलग अलग फॉर्म है। बी की फर्स्ट फॉर्म हमने देखा वाज वर होती है, सेकंड फॉर्म हमने देखा वहाँ, सॉरी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बी होती है, सेकंड फॉर्म की बात करें तो वहाँ पर हमने देखा वाज वर होती है, थर्ड फॉर्म की बात करें तो बीन होती है, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, ठीक है। तो आपने देखा कि सेकंड थर्ड हर फॉर्म इसकी क्या है, अलग है। तो ये किस कौन सी कैटेगरी में चला जाता है, इरेगुलर वर्ब की कैटेगरी में चला जाता है, ठीक है। आई होप ये क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं बीइंग, बीइंग की, और यहाँ बात करते हैं बीइंग की। जब हम बात करते हैं बीइंग की, तो बीइंग क्या है, एक पास्ट पार्टिसिपल है, ठीक है। ये रिप्रेजेंट किया जाता है जो चीज़ हो चुकी है। आप देखेंगे चुका है वाला जो सेंस हमें मिलता है ना, चुका है, चुका था, ये वाला जो सेंस मिलता है, यानी कि परफेक्ट टेंस का जब हमें सेंस मिलता है ना, तो हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं इसको। तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, परफेक्ट पार्टिसिपल, क्योंकि ये क्या है, पास्ट पार्टिसिपल बोला जाता है, क्योंकि एक्शन जो कंप्लीटेड होता है ना उसके बारे में हमें ये इन्फॉर्मेशन देता है। पहली यूज़ इसकी ये समझी। सेकंड यूज़ की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे जब हम बात करते हैं बीन की ना, तो इसको सिर्फ परफेक्ट टेंस के साथ यूज़ किया जाता है। पास्ट पार्टिसिपल है, किसके साथ यूज़ किया जाता है, पास्ट परफेक्ट टेंस के साथ यूज़ किया जाता है। थर्ड चीज़ सेकंड डालते हैं। सेकंड चीज़ आप देखेंगे बीन को जब हम यूज़ करते हैं ना, तो ये या तो हैज़ या फिर हैव या फिर हैड, तीनों में से किसी ना किसी एक को अपने साथ हमेशा रखता है। कभी भी बीन अकेला आपको नहीं दिखेगा। आप जब भी इसको सेंटेंस में देखेंगे या तो ये हैज़ बी हैज़ के साथ आएगा, या तो ये हैव के साथ आएगा, या तो ये हैड के साथ आएगा, ठीक है। और आई होप कि ये बात क्लियर होगी कि हैज़ के साथ आएगा, हैव के साथ आएगा या फिर हैड के साथ आएगा, ठीक है। आई होप कि ये भी क्लियर होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर बीइंग की। बीइंग क्या है, एक इसको कहाँ पे यूज़ किया जाता है, तो आप देखेंगे ऐसे एक्शन जो ऑन गोइंग है उस चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, बीइंग को यूज़ करते हैं। ठीक है, सेकंड चीज़ आप देखेंगे बीइंग भी कभी अकेला नहीं आता, बीइंग भी अपने साथ कुछ ना कुछ वर्ब लेके आता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देखेंगे इज़ हो गया, आर हो गया, एम हो गया, ये इज़ आर एम किसी न किसी के साथ ही आएगा। आपको जब भी सेंटेंस में आप देखेंगे बीइंग आपको मिलेगा ना, तो किसी न किसी चीज़ के यूज़ क्या सॉरी किसी न किसी चीज़ के साथ इसको भी यूज़ किया जाएगा, चाहे इज़ के साथ, चाहे आर के साथ, चाहे फिर एम के साथ। ठीक है, सेकेंड यूज़ आप इसका देखेंगे कि जब हमें चीज़ों में कंटिन्यूटी दिखानी होती है कि कोई कंटिन्यूस एक्शन परफॉर्म हो रहा है, तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, बीइंग को यूज़ करते हैं। तो इन कंटिन्यूस टेंस को रिप्रेजेंट करने के लिए या किसी ऑन गोइंग एक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। बात करके बात करें इसके पार्टिसिपल के बारे में, क्योंकि एक्शन गोइंग है तो इसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। एक सेकेंड, यहाँ पे गलत है। ठीक है, आई होप कि ये बात यहाँ पे क्लियर होएगी। अब आप देखेंगे बीन की और बीइंग की, तो इसमें ना एक और भी डिफरेंस आ जाता है। आप देखेंगे जब भी हम बात करते हैं बीन की ना, तो बीन डायरेक्ट आ जाता है, हैज़ हैव के साथ डायरेक्ट आ सकता है। लेकिन जब बीइंग आता है ना, सिंपल सेंटेंसेस में आप देखेंगे जब बीइंग को यूज़ किया जाता है ना, तो काफ़ी हद तक आप देखेंगे कोई ना कोई प्रीपोजिशन ही अपने साथ लेता है। ये क्या करता है, टेक करता है किसी ना किसी प्रीपोजिशन को। जबकि बात अगर हम करें बीन की, तो ये कोई भी प्रीपोजिशन नहीं लेता, नॉट टेक प्रीपोजिशन। जैसे हमने बात की कि ये क्या करता है, प्रीपोजिशन को यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल जैसे बीइंग गिवन है, अगर मुझे यहाँ पे कोई सेंटेंस लिखना है तो मैं कैसे यूज़ करूँगी, जैसे मैंने लिख दिया फोर, एक सेकेंड पेन को चेंज करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के फॉर्म में फोर बीइंग लेट, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए बीइंग है, बीइंग से पहले एक प्रीपोजिशन यूज़ कर लिया गया फोर। लेकिन अगर इसी चीज़ को मैं परफेक्ट टेंस में लिखूँ ना, फोर बीन और लेट, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि मैंने अभी बताया बीन अपने से पहले हैज़ हैव बीन लेना पसंद करता है, न कि फोर। ठीक है, तो ये अकेला अगर आ रहा है ना तो अपने साथ कोई ना कोई प्रीपोजिशन लेगा, इज आर एम के बिना अगर आ रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें बीन की, तो ये कभी हैज़ हैव हैड के बिना आता ही नहीं है। और इसके बाद जब आएगा तो ये आप देखेंगे ये अपने साथ हैज़, हैव या फिर हैड लेगा, प्लस में बीन होगा, प्लस में कोई ना कोई यहाँ पर एक्शन होगा। आई होप स्टूडेंट्स कि आपको सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आए होंगे। अब हम बात करते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि बेस्ड हैं बी और बी के अलग अलग फॉर्म्स पे, कहाँ कहाँ किस तरीके से उनको यूज़ किया जाता है, इन्हीं पे ही बेस्ड आपको ये क्वेश्चन मिलेंगे। और आप देखेंगे एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन हैं ये। तो बात करते हैं फर्स्ट वाले क्वेश्चन की। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में हमें गिवन है yesterday I met an old friend when I am going to the market. अब यहाँ पर आप देखेंगे फर्स्ट वाले पार्ट में हमें गिवन है टाइम यस्टरडे, ये हमें क्या कर रहा है, डिनोट कर रहा है किस चीज़ को, पास्ट टाइम को शो कर रहा है, ठीक है। और हम जानते हैं पास्ट टाइम को जब हम शो करते हैं तो उसके साथ वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, पास्ट फॉर्म की यूज़ होनी चाहिए। और हमने देखा था वाज और वर जो थी वो क्या थी, पास्ट फॉर्म को रिप्रेजेंट करती थी। तो चेक करते हैं आगे, तो फर्स्ट वाले में, फर्स्ट वाले पार्ट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड वाले पार्ट में एन ओल्ड फ्रेंड, यहाँ भी कोई एरर नहीं है। थर्ड वाले में देखते हैं व्हेन आई एम गोइंग। अब यहाँ पर आप देखेंगे अभी हमने बोला कि पास्ट टाइम को शो कर रहा था तो टेंस फॉर्म भी कैसी होनी चाहिए थी, पास्ट हेल्पिंग वर्ब होनी चाहिए थी। जबकि यहाँ पर क्या यूज़ किया गया है, एम। एम किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ये प्रेजेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। जब टाइम हमें गिवन है कि ये पास्ट का है तो वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, पास्ट की होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे सी पार्ट में क्या है, एरर है। इम्प्रूव करने के लिए आप क्या करेंगे, एम को रिप्लेस कर देंगे पास्ट फॉर्म से। तो यहाँ पे वाज और वर, तो आप देखेंगे आई के साथ क्या यूज़ किया जाता है, वर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा when I were going to the market. I hope कि चीज़ें क्लैरिफाई हुई होंगी। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में क्या प्रॉब्लम थी आपको समझ में आया होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है the priest together with his followers were totally injured in the accident which occurred last night near the unmanned railway crossing. अब यहाँ पर आप देखेंगे तो फर्स्ट वाले पार्ट में हमें गिवन है the priest together with his follower. अब आप देखेंगे यहाँ पर दो सब्जेक्ट वाला केस आ गया। आपको याद होगा कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के अंदर भी हम इस बात को पढ़ चुके हैं कि जब हम क्या करते हैं, दो सब्जेक्ट को अटैच करते हैं कुछ वर्ड से, जैसे कि यहाँ पर ये हमारे पास क्या है, पहला सब्जेक्ट है और हिज फॉलोवर ये हमारे पास क्या हो गया, दूसरा सब्जेक्ट है। दोनों सब्जेक्ट को यूज़ करने के लिए हमने क्या यूज़ किया है, टुगेदर विद, ठीक है। आगे मूव करते हैं, वर टोटली इंजर्ड, तो यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वर क्योंकि पास्ट फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, लास्ट नाइट टाइम पीरियड यहाँ भी गिवन है तो वर आया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Totally injured near the unmanned railway crossing, तो देखो यहाँ तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो प्रॉब्लम है ना वो यही वाली चीज़ पे है, वर यूज़ किया इस बात में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि पास्ट था तो पास्ट ही फॉर्म आएगी, या तो वाज आएगा या तो वर आएगा, ठीक है। तो इन्होंने दिखाया तो यहाँ पास्ट में ही है, इस चीज़ में प्रॉब्लम नहीं है, पर इसने यहाँ पर सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट वाला प्रॉब्लम क्रिएट किया है। क्या चीज़ हम जानते हैं, जब हम दो सब्जेक्ट को ज्वाइन कर रहे होते हैं टुगेदर विद से, तो आप देखेंगे जो हमारी वर्ब आती है ना वो मेन यानी कि फर्स्ट वाला जो सब्जेक्ट होता है ना उसके अकॉर्डिंग आती है। तो यहाँ पर फॉलोवर्स थे बहुत सारे, उसके अकॉर्डिंग फिल कर दिया गया है, ये एरर है यहाँ पर, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर भी एरर किसमें है, बी पार्ट के अंदर है। इम्प्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे, तो रिप्लेस करेंगे इसको। तो यहाँ पर क्या यूज़ करना है, वर की जगह पे आप यहाँ पर यूज़ कर देंगे वाज, क्योंकि ये जो वाज आएगा ना ये प्रीस्ट के अकॉर्डिंग आएगा। और आप देखेंगे प्रीस्ट तो अकेला ही है ना, एक ही है, तो सिंगुलर है, तो इसके लिए क्या यूज़ किया जाएगा, वर। तो याद रखना है जब भी दो सब्जेक्ट आपस में ज्वाइंट हो रहे हैं टुगेदर विद से, तो इस केस में आपको क्या करना है कि फर्स्ट वाला जो हमारा सब्जेक्ट होगा ना उसके अकॉर्डिंग आपको वर्ब यूज़ करनी है, ठीक है। बाकी सब यहाँ ठीक था, टेंस की भी यहाँ प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि इन्होंने टेंस भी पास्ट में, टाइम भी हमें पास्ट का था, टेंस भी इन्होंने पास्ट यूज़ किया था, बस यहाँ पे इन्होंने सिंगुलर प्लूरल का ध्यान नहीं रखा, ठीक है। किसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब आएगी उस चीज़ का फोकस नहीं किया गया। तो I hope कि ये क्वेश्चन में सो स्टूडेंट्स मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में गिवन है everyone is been careful even though the lockdown is lifted. तो यहाँ पे भी आपको सेम चीज़ करनी है, वीडियो को पॉज करना है, देखना है किस पार्ट के अंदर एरर है। पहले वाले में अगर हम बात करें पार्ट के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे everyone is been careful even though, second वाले पार्ट में कोई एरर नहीं है। द लॉकडाउन इज लिफ्टेड, तो यहाँ भी प्रॉब्लम नहीं है, इज ही आया हुआ है, पास्ट प्रेजेंट को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, यहाँ पर भी इज है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर आप देखेंगे यहाँ पे जो प्रॉब्लम है ना तो बी पार्ट में ना तो सी पार्ट में, प्रॉब्लम कहाँ है, ए पार्ट के अंदर है, तो यही क्या हो जाएगा, एरर हो जाएगा। अब प्रॉब्लम क्या है, अभी हमने देखा था जस्ट पहले कि जब हम बात करते हैं बीन की और हम जब हम बात करते हैं बीइंग की, तो यहाँ पर हमने इसके यूज़ को समझा था कि कब हम बीन को यूज़ करते हैं और कब हम बीइंग को यूज़ करेंगे। यहाँ पे आपने देखा था कि जब हम बात करते हैं ना बीइंग की, तो इसको इज आर एम के साथ यूज़ किया जाता है। जब हम बात करते हैं बीइंग की, तो ये पास्ट यानी कि हैज़ हैव हैड के साथ यूज़ किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे हेल्पिंग वर्ब कुछ और है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर क्या है, इज है, इसके साथ यूज़ किया क्या है, बीन। तो हम जानते हैं कि ये तो पूरी तरह गलत हो, गलत हो जाएगा, क्योंकि इज आर एम के साथ हम यूज़ करते हैं बीइंग को, ठीक है, ना कि बीन को। तो यहाँ पर आप देखेंगे ए पार्ट के अंदर रह रहा है। इम्प्रूव करने के लिए क्या करना है, इम्प्रूव करने के लिए आप बीइंग को रिप्लेस कर दे, बीइंग को रिप्लेस कर देंगे बीइंग से, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, बीइंग आना चाहिए, ठीक है। तो आई होप कि ये भी अच्छे से क्लैरिफाई हुआ होगा। तो आई होप स्टूडेंट्स आज के सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लैरिफाई हुए होंगे। हमने आज प्राइमरी वर्ब को पढ़ा और प्राइमरी वर्ब में भी अभी तक हमने सिर्फ एक ही पार्ट को पढ़ा, बी वाले और बी को, लेकिन काफ़ी डिटेल में हमने यहाँ बात की, कोशिश करी कि टेंस का भी साथ में रिवीजन होता रहे, तो वो भी आपको यहाँ पर रिवाइज हो गया होगा। हमने इज आर एम के यूज़ को समझा, बी, बीइंग और बीन कहाँ पे यूज़ किया जाता है उसको समझा। वाज वर कहाँ कहाँ पे यूज़ किया जाता है इसके यूज़ को समझा। इसके बेस्ड हमने कुछ क्वेश्चन किए जो एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है। आई होप चीज़ें आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई होंगी। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you, thank you so much.